हनमान जी महराज कीज़े दोस्तों क्या आप जानते हैं हनमान जी इस कल्यूग में तुरंद फल देने वाले बगवान है हनमान चालीसा जो गोस्वामी तुलसी दास जी ने हनमान जी की बक्ती में रची है इस कल्यूग में हन्मान जी को प्रसंद करने के लिए सबसे सरल और शक्ति सालिस तुती है दोस्तो यदि आप सच्चे दिल से किसी भी कार्य की पूर्ती के लिए हन्मान जी को प्रात्ना करके हन्मान चालीसा करेंगे तो आपका वह कार्य अवश्य पुरा होगा हन्मान चालीसा की अनेक चौपाईयों में हमारी हर समस्या का समादान छुपा हुआ है इन चौपाईयों का प्रत्यक व्यक्ति के जीवन में महत्वपून योगदान है भगवान श्री राम के प्रिय बक्त हन्मान जी को अस्ट सिद्धी और नौ निधी के दाता के रुप में जाना जाता है यह हन्मान चालीसा की एक चौपाई है अस्ट सिद्धी नौ निधी के दाता अस्पर दिन जानकी माता अर्थात हन्मान जी की भक्ती से व्यक्ती के जीवन में आठ प्रकार की सिद्धिया और नौ प्रकार की निधीया साकार हो जाती है लेकिन क्या आप यह जानते हैं कि अस्ट सिद्धी और नौ निधीया क्या है अगर ये आपको पता नहीं तो वीडियो को अन तक देखे विश्वबर में सबसे मुलियवान वस्तुओ नौव निधिया है जिन्हें पालेने के बाद किसी भी प्रकार के धन और संपति की आवश्यक्ता नहीं रहती हनमान जी के पास आठ प्रकार की सिद्धिया थी इनके प्रभाव से वे किसी भी व्यक्ति का रूप धारण कर सकते हैं वे अंतियन सुक्ष्मत से लेकर अति विशाल काई दे धारण कर सकते हैं जहां चाहे वहां मन की गती से पलबर में पहुँच सकते हैं और भी कई सारी शक्तिया हन्मान जी में है। हन्मान चालिसा के अतिरिक्त मारकंडई पुराण में अस्ट सिद्यों का उल्ले किया गया है। वह आठ सिद्या इस प्रकार बताई गई है। पहली अन्मान जी की सबसे पहली सिद्धी है अन्मान इस सिद्धी के बल पर हन्मान जी कभी भी अति सुक्ष्मरूपदारण कर सकते हैं। इस सिद्धी का उप्योग हन्मान जी ने तब किया था जब वह समुद्र पार करके लंका पहुँचे थे। इस सिद्धी का उप्योग करके हन्मान जी ने संपोन लंका नगरी का निरिक्षन किया था। हनमान जी की दूसरी सिद्धी है महीमा इस सिद्धिक के बल पर हनमान जी ने कई बार विशाल रूपधारन किया है जब हनमान जी लंका जा रहे थे तब सुर्सा नामक राक्षसी ने उनका मार्ग रोक लिया था उस समय सुर्सा को परास्त करने के लिए उने सयम को सो योजन तक बड़ा कर लिया था इसके अत्रीक हनमान जी ने कई बार विशाल रूपधारण किया है हनमान जी की तीसरी सिद्धी है गरीमा इस सिद्धी की मदद से हनमान जी स्वयम का बार किसी विशाल परवक के समान कर सकते हैं इसका उप्योग हनमान जी ने महाबारत काल में भीम क समक्ष किया था एक समय पर भीम को अपने बल पर गमंड हो गया था उस गमंड को तोड़ने के लिए हर्मान जी एक वृद्वानर का रूप धारण कर मार्ग में अपनी पूँच फैला कर बैठे हुए थे तब भीम ने देखा एक वृद्वानर की पूँच मार्ग में पड़ सवस्ता के कारण में अपनी पूँच उठा नहीं सकता हूं आप स्वयमी उसे हटा लीजिए इसके बाद भीम पूँच उठाने गए परंतु पूँच टस से मस नहीं हुई भीम ने पूरी शक्ति का उप्योग किया लेकिन सफलता नहीं मिली इससे उनका घमन चूर-चूर हो गया हनमां जी की चौथी सिद्धी है लदीमा इस सिद्धी से अनमांजी स्वयम का पार विल्कुल हलका सकर सकते है और पल भर में वे कही भी आ जा सकते हैं हन्मान जी अशोक वाटिका में पहुँचे तब वे अनीमा और लदीमा सिद्धी के बल पर सुक्ष्म रूपधारण करके अशोक व्रुक्ष के पत्तों में छिपे थे। इन पत्तों पर बैठे बैठे ही उन्होंने माता सिता को अपना परीचय दिया था। हन्मान जी की पाँचवी सिद्धी है प्राप्ती। इस सिद्धी की सहायता से हन्मान जी किसी भी वस्तु को तुरंथी प्राप्त कर लेते हैं। पसुपक्षियों की भाषा को समझ लेते हैं और आने वाले समय को देख सकते हैं। रामायन में इस सिद्धी के उप्योग से हनमान जी ने माता सीता की खोच करते समय कई पशुपक्षियों से चर्चा की थी और माता सीता को अशोक वाटीका में खोच लिया था। हनमान जी की छठी सिद्धी है प्राकामिया। इस सिद्धी की मदद से हनमान जी प्रुथ्वी की घरायों में पाताल तक जा सकते हैं, आकाश में उड़ सकते हैं और मन चाहे समय तक पानी में जीवित रह सकते हैं। इस सिद्धी से हनमान जी किसी का भी रूपदारण कर सकते हैं। अन्मान जी की साथवी सिद्धी है इशित्व इस सिद्धी की सहायता से अन्मान जी को देविय शक्तिया प्राप्त हुई है इशित्व सिद्धी के प्रभाव से अन्मान जी ने वानर सेना का कुशल नेतरुक्त्व किया था इस सिद्धी के कारण उन्होंने सबी वानरों पर स्रेष्ट नियंत्रन रखा था साथ ही इस सिद्धी से हनमान जी सेना में गायल हुए सैनीकों को पलबर में ठीक कर देते थे दोस्तों हनमान जी की अस्ट सिद्धियों में से ये आखरी सिद्धी है वशित्व इस सिद्धी के प्रभाव से हनमान जी जीतेंद्रिय है और मन पर नियंत्रन रखते है। वशित्व सिद्धी से हनमान जी किसी को भी अपने वश में कर सकते है। इसी के प्रभाव से हनमान जी अतुलित बल के धाम है। यह हनमान जी की आठ सिद्धिया थी। दोस्तो आप भी हनमान जी में सदा विश्वास रख कर हनमान चालिसा कीजिए, जीवन के बड़े से बड़े संकट दूर हो जाएगे, ऐसा हमारा अनुबव है, आप भी अनुबव कीजिए, हमारी तरह आप पर भी हनमान जी की तक्रूपा बनी रहे दोस्तो इस वीडियो को हनमान जी के सभी भक्तों को शयर कीजिए, और हनमान जी की महिमा बताईए, वीडियो अन तक देखने के लिए दन्यवाद, हमारी चैनल फैक्ट विट हिस्ट्री को सब्सक्राइब कीजिए, दन्यवाद